आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि printer से यदि print आउट निकालते समय यदि printout me lining aaye to उसे कैसे ठीक करते हैं। ये सब प्रॉब्लम हेड प्रॉब्लम की वजह से होती है, जिसकी वजह से हमारे डॉक्यूमेंट्स या फोटो में lining आ जाती है। तो इसे कैसे ठीक करते हैं, इसके लिए आप वीडियो को अंत तक देखते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए आप सबसे पहले स्टार्ट बटन में जाएं। यहाँ पर डिवाइस एंड प्रिंटर्स में जाएं। यहाँ पर आपको आपके सिस्टम से जितने भी डिवाइसेस कनेक्टेड है वो यहाँ पर शो होने लग जाएंगे। हमें हमारे printer को यहाँ पर चुनना है। हमारा printer ये है जिस पर राइट क्लिक है, हम इस पर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पर प्रिंटिंग एंड प्रेफरेंस का एक ऑप्शन है, हम इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम इस पर क्लिक करते हैं हमें कुछ इस प्रकार का डायलॉग बॉक्स देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर ऊपर ही ऊपर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, मेन, मोर ऑप्शन और मेंटेनेंस का। हम यहाँ मेंटेनेंस में जाएंगे और इसी के नीचे आपको एक हेड क्लीनिंग का ऑप्शन मिल जाएगा। हम यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ स्टार्ट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर थोड़ी सी प्रोसेस होगी, इसे होने दीजिए। ये प्रोसेस आप दो से तीन बार कीजिएगा। ध्यान रहे आपका printer चालू रहना चाहिए। हमारी ये प्रोसेस पूरी हो चुकी है। अब हम फिनिश पर क्लिक करेंगे और इसे हम क्रॉस कर देंगे। अब आप printer से print निकाल करके दे सकते हैं। अब आपके इमेजेस पर कोई भी lining नहीं आ रही होगी। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। यदि ये वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और यदि मन में कोई क्वेश्चन है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। और ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.